और देवगर के अंजिला मेंशन सभागार में अखिल भारतिया खदान मजदूर संग की दो दिवस्य कारिसमी दी बैठा कायोचन हुआ और इस मौके पर आपको बताएं कि लगातार भारत माता और साथ ही आपको बताएं कि भगवान विश्व कर्मा की प्रतिमा पर पुश्पांचली और दी प्रजुलित कर कारिकरम का शुभारम किया गया और इस दोरान कोईला वेतन समझोता लागू करनी की मांग की गई है और इस मौके पर अखिल भारती अख़दान मजदूर संग के कारिकारी अध्यक्ष ने दो दिनों के कारिकरम के बारे में विस्तार से मीडिया को बताएं एक गुप्त बेठक क्या गया है गुप्त बेठक हमारा जहां मिटिंग हो रहा था उसका भगल में जो इसमें हमारा जो कारशमिती है इसमें पिछले बेठक का बिरित पढ़ा जाता है उसका नुमदन कराया जाता है पिछले बित का जो है पोस्ट बित का इसमें जो है रख है रिश्टर्ड यूणियनों की उनकी रिपोर्टिंग ली गई है और इसमें जो है संगशनात्मिक विशेर परचर्चा होती है कोईला उद्योग का विजुलन समस्या है कि हमारे पॉल इंडेस्ट्री के मजदूरों का बेतन समझावता है ज्यार लंबित है 19 परसेंट 3 जनवरी 2022 को MGB पर सहमती बनने के बाद भी एग्रिमेंट हुआ है लेकिन अभी तक उसका सर्कुलर जारी नहीं हुआ और बाकी जो उनकी समाजिक सुरक्षा की है जिसमें ट्रांस्पोर्ट सफिटी है लेल टीसी है लेल टीसी है उनका भत्ता का जो भुगतान का म